गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि ये चैन उस कीमती मिल्क की बूंदों को अपने मिनी फर्नेस के अंदर एक एक कर डालते जा रहा होता है। अब आगे जहां हम ये चैन को उसी जगह पर उस मिल्क की बूंदों को लेने के बाद अपनी कल्टीवेशन को करते हुए देखते हैं, जहां ये चैन और उसकी मिनी फर्नेस से काफी सारा ऑरा बाहर निकल रहा होता है। तभी हम उसकी बॉडी के अंदर उसके खाए गए पिल को जाते हुए देखते हैं, जिस कारण ये चैन की बॉडी अब काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और रिकवर हो जाती है। जिसके बाद ये चैन वहाँ खड़ा हो उस मिल्क के बाउल को देख चौंक जाता है, क्योंकि वो बाउल अब पूरी तरह से खाली हो चुकी थी कि मैंने सारा का सारा मिल्क यूज कर लिया। तभी अब वो मिनी फर्नेस वहाँ हवे में उठने लगती है, जिसे देख ये चैन काफी खुश होकर कहता है कि अंकल आप जग रहे हैं। पर इतने में ही उस मिनी फर्नेस की चमक खत्म हो जाती है और वो नीचे गिरने लगती है। तभी ये चैन उस मिनी फर्नेस को अपने हाथों में पकड़ उसे नीचे गिरने से बचा लेता है और इस कारण काफी निराश भी हो जाता है और कहता है, अंकल आपको कितने भी जीनियस ट्रेजर चाहिए, मैं आपको जगाने में मदद करने के लिए वो सब ला कर दूंगा। जिसके बाद ये चैन वहाँ से गुफा के बाहर की ओर चला जाता है। पर तभी उसे याद आता है कि मेरी रस्सी को तो कुछ कौवों ने काट दिया था, तो अब मैं ऊपर कैसे जाऊंगा और शायद मुझे अब अपनी नाइफ की मदद से ही ऊपर चढ़कर जाना पड़ेगा। पर तभी वो वहाँ ऊपर की ओर देखकर चौंक जाता है, क्योंकि वहाँ कुछ लोग उस माउंटेन के ऊपर से रस्सी को पकड़ नीचे की ओर जा रहे होते हैं। अब यह देख ये चैन कहता है कि अचानक इन लोगों को क्या हो गया, अभी तो कुछ देर पहले इस जगह पर कोई भी नहीं था, पर अचानक यहाँ इतने सारे लोग नीचे की ओर जा रहे हैं। तभी ये चैन अब वहाँ से दूसरी ओर जाकर देखता है, जहाँ कुछ लोग रस्सी को पकड़ नीचे की ओर जा रहे होते हैं। अब यह सब देख ये चैन को कुछ भी नहीं समझ आता है, इसलिए अब वो भी उन्हीं लोगों की रस्सी को पकड़ ऊपर की ओर जाने लगता है। तभी अब कुछ देर बाद ये चैन ऊपर की ओर पहुंच जाता है और वहाँ इतने सारे लोगों को देख हैरान हो जाता है। तभी अब वहाँ खड़े कुछ लोग ये चैन को देख कहते हैं कि देखो ये लड़का नीचे से अभी अभी ऊपर आया है, तो उससे पूछते हैं। पर तभी इतने में ही ये चैन वहाँ कह देता है कि यहाँ अभी इतने सारे लोग क्यों हैं, जिस पर उसमें से एक पर्सन कहता है, अरे भाई तुम नाटक करना बंद करो, हमें यह बताओ कि तुम्हें नीचे गुफाओं में क्या देखा, हमें बताओ क्या वहाँ कोई अच्छा खजाना था। जिस पर ये चैन अपने मन में सोचने लगता है, कहीं इन्हें उस कीमती मिल के बारे में पता चल गया है, पर नहीं, अगर उन्हें इस बारे में पता होता तो जब मैं बेहोश हो गया था तब वो वहाँ आकर उस मिल को ले जाते। इसलिए अब ये चैन उन लोगों से कह देता है कि नहीं, मुझे वहाँ कुछ भी नहीं मिला, बस खतरनाक रेड स्नेक के अलावा, इसलिए मैं वहाँ से जल्दी से भाग कर यहाँ आ गया। पर तभी इतने में ही वहाँ एक मास्टर हवा में उड़ते हुए यहाँ आ जाते हैं। अब यह देखकर वहाँ एक पर्सन कहता है कि यह तो यहाँ के सबसे अच्छे स्वॉर्ड मास्टर लुओ किंग यू हैं और मैंने सुना है कि वो पहले से ही एक ग्रेट वॉरियर है। तभी ये चैन भी उस मास्टर को देख रहा होता है। पर तभी इधर मास्टर किंग यू का एक आदमी उस माउंटेन के नीचे से ऊपर की ओर आ जाता है और अपने मास्टर के कानों में कुछ बताने लगता है। तभी अब उस आदमी के जाने के बाद वो मास्टर वहाँ सभी लोगों से कहते हैं कि मेरे लोगों ने इस माउंटेन के चट्टानों के नीचे पता लगाया है कि वहाँ एक प्राचीन गुफा है। अब यह सुन वहाँ एक पर्सन कहता है कि यह तो काफी अच्छी बात है, हमें वहाँ कुछ खजाना जरूर मिल सकता है। पर तभी वो मास्टर कहते हैं, लेकिन इस प्राचीन गुफा में कई सारे खतरे भी हैं जिससे तुम लोग जिंदा नहीं बच पाओगे। अब यह सुन वो लोग चौंक जाते हैं। तभी अब वो मास्टर कहते हैं, इसलिए मैं आप सभी को मेरे साथ यह काम करने के लिए इनवाइट करता हूँ, क्योंकि वो गुफा कहाँ है वो सिर्फ मुझे पता है और आप सभी इसके बदले थोड़ा-थोड़ा खजाना ले जा सकते हैं। अब यह सुन वो सभी लोग इनके साथ काम करने के लिए मान जाते हैं। पर तभी उनमें से एक पर्सन मास्टर किंग यू से कहता है, क्या आप हम सभी को प्रोटेक्ट करने की भी गारंटी ले सकते हैं? पर तभी अचानक से वहाँ हंसते हुए एक और मास्टर आ जाते हैं जिनका नाम चैंग था। अब मास्टर चैंग अपने पंखे को बाहर निकाल कहते हैं कि मैं आज फिर आपसे एक कदम आगे हूँ। फिर वो वहाँ सभी लोगों से कहने लगता है कि मैंने सुना है कि वहाँ प्राचीन सिल्वर ट्रेजर भी हैं, तो तुम में से जो भी मेरे साथ चलेगा उसे मैं एक हजार सिल्वर कॉइन देने को तैयार हूँ, क्योंकि क्या पता तुम सभी को वहाँ कुछ खजाना मिले या नहीं। अब यह सुन वो सभी लोग उसके साथ जाने के लिए मान जाते हैं कि खजाना मिले या ना मिले हमें एक हजार सिल्वर कॉइन तो मिलेंगे। पर यह देख मास्टर लो किंग यू का मुंह टेढ़ा हो जाता है। तभी अब यह सब देख यह चैन अपने मन में सोच रहा होता है कि ये दोनों किसी भेड़िए से कम नहीं है, इन्हें बस अपने फायदे से मतलब है, उनकी जान से नहीं, इसलिए ये इन्हें लेकर अपने साथ जाना चाहते हैं। पर तभी उनमें से एक पर्सन ये चैन को भी अपने साथ चलने को बोल रहा होता है कि तुम वहाँ क्यों खड़े हो, चलो हमारे साथ। पर तभी इतने में ही वहाँ एक ब्यूटीफुल गर्ल की एंट्री हो जाती है और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.